आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, भ्रष्टाचार कतई बर्दाश्त न करने की नीति को लोकसभा चुनावों में मिला लोगों का समर्थन। आर्थिक सर्वेक्षण के मुताबिक प्रदेश का सकल घरेलू उत्पाद नौ प्रतिशत से ज्यादा बढ़ा, प्रति व्यक्ति आय भी चार गुना बढ़ी। शहडोल जिले की गुल्लक बना रही है घरेलू महिलाओं को आत्मनिर्भर। और दक्षिण पश्चिम मॉनसून देश के सभी हिस्सों में पहुंचा, प्रदेश में कल से होगी भरपूर बारिश। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज लोकसभा में कहा कि उनकी सरकार पूरी तरह से भारत प्रथम के आदर्श वाक्य से निर्देशित है और भ्रष्टाचार कतई बर्दाश्त न करने की नीति को भी हाल के लोकसभा चुनाव में लोगों का समर्थन मिला है। श्री मोदी ने कहा कि उनकी सरकार ने सभी के लिए न्याय और किसी का तुष्टिकरण न करने की नीति अपनाई है। प्रधानमंत्री ने लोकसभा में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण के धन्यवाद प्रस्ताव पर जवाब देते हुए कहा कि वे विपक्ष का दर्द समझ सकते हैं। उन्होंने कहा कि दुष्प्रचार के बावजूद विपक्ष को लोकसभा चुनाव में करारी हार का सामना करना पड़ा। श्री मोदी ने आम चुनाव में परिपक्व सोच और समझदारी दिखाने के लिए देश की जनता की सराहना की। प्रदेश का सकल घरेलू उत्पाद नौ दशमलव तीन सात प्रतिशत बढ़ा है और प्रति व्यक्ति आय भी चार गुना बढ़ गई है। मौजूदा कीमतों पर प्रति व्यक्ति शुद्ध आय वर्ष 2011-12 में अड़तीस हजार चार सौ संतानवे रुपये से बढ़कर वर्ष 2023-24 में एक लाख बयालीस हजार पाँच सौ पैंसठ रुपये हो गई है। उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने आज विधानसभा में आर्थिक सर्वेक्षण पेश करते हुए बताया कि मध्य प्रदेश तीन करोड़ छप्पन लाख डिजिटल आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला देश का पहला राज्य है। सौर ऊर्जा उत्पादन में भी प्रदेश देश में चौथे स्थान पर है। वित्तीय वर्ष 2023-24 में प्रदेश में प्रमुख फसलों के उत्पादन में भी वृद्धि दर्ज की गई है। इस क्रम में दलहन के उत्पादन में बयालीस दशमलव छह दो फीसदी और तिलहन में सात दशमलव तीन दो फीसदी की वृद्धि दर्ज की गई है। राज्य विधानसभा में लगातार दूसरे दिन भी नर्सिंग घोटाले पर हंगामा हुआ है। प्रमुख विपक्षी दल कांग्रेस द्वारा मध्य प्रदेश के नर्सिंग कॉलेजों को नियम विरुद्ध मान्यता देने के मुद्दे पर आज सदन में चर्चा कराई गई। विपक्ष की तरफ से मांग की गई कि बड़े पैमाने पर हुए इस भ्रष्टाचार में लिप्त पाए जाने वाले लोगों के साथ ही तत्कालीन लोक स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा मंत्री के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। उन्होंने उच्च न्यायालय के वर्तमान किसी न्यायाधीश की अध्यक्षता में या सदन की समिति गठित कर पूरे मामले की जांच कराए जाने और परीक्षा से वंचित छात्रों को अन्य कॉलेजों से परीक्षा देने का अवसर करने, अवसर प्रदान करने का सुझाव भी दिया। लोक स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने ध्यानाकर्षण प्रस्ताव पर दिए गए अपने जवाब में माना कि नर्सिंग कॉलेजों के मामले में गड़बड़ी हुई है। उन्होंने कहा कि उच्च न्यायालय में ये मामला विचाराधीन है और न्यायालय के निर्देश पर ही संबंधितों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है।
ऑस्ट्रेलिया ने अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए विद्यार्थी वीज़ा का शुल्क दोगुने से अधिक 710 डॉलर से बढ़ाकर 1600 डॉलर कर दिया है। इस निर्णय से ऑस्ट्रेलिया जाने की योजना बना रहे लाखों भारतीय छात्रों पर प्रभाव पड़ेगा। इस फैसले से आक्रोशित छात्र प्रतिनिधियों का कहना है कि शुल्क वृद्धि से प्रतिभावान छात्रों को पढ़ाई में कठिनाई होगी। अस्थायी स्नातक, आगंतुक और समुद्री क्रू वीज़ा वाले लोग अब ऑस्ट्रेलिया में रहने के दौरान छात्र वीज़ा के लिए आवेदन करने के पात्र नहीं होंगे। इस बीच ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने कहा है कि अतिरिक्त राजस्व से शिक्षा क्षेत्र में वित्त पोषण पहल को लेकर मदद मिलेगी। प्रादेशिक समाचारों में अब वक्त हो चला है एक छोटे से अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, एक्स प्लेटफॉर्म और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का प्रादेशिक समाचारों में स्वागत है। शहडोल ज़िले में महिलाओं का एक समूह गुल्लक योजना के माध्यम से घरेलू महिलाओं को उनका अपना स्वरोजगार शुरू करने में आर्थिक मदद कर रहा है। इस समूह में अब तक छियासी महिलाएँ जुड़ चुकी हैं और 26 महिलाएँ हर महीने आर्थिक मदद कर रही हैं। ये महिलाएँ हर महीने दो दो हज़ार रुपए एकत्र किया करती हैं और किसी एक महिला को स्वरोजगार शुरू करने में मदद करती हैं। इस तरह दैनिक उपयोग में आने वाली खाद्य सामग्री सहित किराना, ब्यूटी पार्लर और बुटीक आदि से जुड़ा कारोबार शुरू कर महिलाएँ आर्थिक रूप से मज़बूत हो रही हैं। ये महिलाएँ डिजिटल प्लेटफॉर्म का उपयोग कर ऑनलाइन कारोबार करने में भी मदद किया करती हैं। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी अब तक 600 महिलाएँ जुड़ चुकी हैं। गुल्लक योजना शुरू करने वाली महिलाओं ने अपने संगठन का नाम कर्मनिष्ठा फाउंडेशन रखा है। फाउंडेशन की योजना है कि शहडोल सहित पूरे प्रदेश में गुल्लक का लाभ घरेलू महिलाओं को मिले। राजधानी भोपाल के महापौर मालती राय ने आज नगर निगम का तीन हज़ार तीन सौ तिरपन करोड़ रुपए का बजट पेश किया। इस बजट में प्रॉपर्टी, पानी और मनोरंजन पर कर न बढ़ाने का फैसला लिया गया है। इस बजट में आय और व्यय बराबर रहने का अनुमान है। नगर निगम भोपाल के वित्तीय वर्ष की अनुमानित आय तीन हज़ार तीन सौ तिरपन करोड़ सोलह हज़ार रुपए रहेगी। बजट में वार्ड नियोजन निधि के रूप में प्रति वार्ड 25 लाख रुपए के मान से 21 करोड़ 25 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। साथ ही संपत्ति कर की 50 प्रतिशत की राशि भी वार्डों के विकास कार्यों पर खर्च होगी। वहीं नेता प्रतिपक्ष शबिस्ता जकी का कहना है कि बजट में कुछ भी नया नहीं है। पिछले साल के बजट के बिंदुओं के बस नंबर बदल दिए गए हैं। महापौर ने पिछले बजट और अंतरिम बजट का हिसाब भी नहीं दिया है।
उत्तर प्रदेश के हाथरस जिले के एक गाँव में आज एक धार्मिक सभा में भगदड़ होने से कई लोगों की मौत हो गई और कई अन्य घायल भी बताए गए हैं। एटा के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक राजेश कुमार सिंह ने बताया है कि यह घटना पुलराई गाँव में एक सत्संग के दौरान हुई। उन्होंने बताया कि इस आयोजन में बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं के होने के कारण ये भगदड़ मची। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घटना के कारणों की जाँच के निर्देश दिए हैं। और अब बात मौसम की करते हैं। दक्षिण पश्चिम मानसून देश के सभी हिस्सों में पहुँच गया है। मानसून ने पूर्व निर्धारित समय से छह दिन पहले ही देश भर में दस्तक दे दी है। मौसम विभाग ने कहा है कि अब मानसून राजस्थान, हरियाणा और पंजाब के बाकी हिस्सों में भी पहुँच गया है। विभाग ने बताया है कि गुजरात, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय के अलग अलग स्थानों पर बहुत तेज वर्षा हुई है। इधर प्रदेश में भी इन दिनों मानसून की, प्रदेश भी इन दिनों मानसून की बारिश से तरबतर है। मौसम विभाग ने प्रदेश में जुलाई महीने में सामान्य से 106 प्रतिशत से अधिक बारिश होने का अनुमान जताया है। इस महीने प्रदेश में औसतन पाँच इंच बारिश होती है, जो कुल बारिश की 40 प्रतिशत है। वहीं कल से 15 जुलाई तक प्रदेश में अच्छी बारिश होने की संभावना है। आज भी भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर और उज्जैन सहित पूरे प्रदेश में मौसम बदला रहा। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षिप्त में। पश्चिम रेलवे रतलाम मंडल ने मानसून से पहले की विभिन्न तैयारियों के लिए मिशन मोड पर काम शुरू किया है। साथ ही मैकेनिकल, सिग्नलिंग, इलेक्ट्रिकल संपत्तियों और उपकरणों आदि का भी उचित रखरखाव किया जा रहा है। अशोकनगर में कलेक्टर ने कलेक्ट्रेट के जनसुनवाई कक्ष में जिले के ग्रामीण और शहरी अंचलों से अपनी समस्याएँ लेकर आने वाले आवेदकों की समस्याओं को सुना। सागर में एनीमिया मुक्त भारत कार्यक्रम के अंतर्गत जुलाई के प्रथम मंगलवार यानी आज से सभी स्कूलों में आयरन की गोलियों का वितरण प्रारंभ हो गया है। खंडवा में आज एक दिवसीय सफाई अभियान के अंतर्गत बैकलाइन सफाई अभियान का आयोजन किया गया। शिवपुरी जिले में एक पेड़ मां के नाम अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के जरिए वृक्षारोपण के तहत जिले में एक लाख पौधे लगाए जाएँगे। और आगरमालवा स्थित प्रधानमंत्री उत्कृष्ट शासकीय महाविद्यालय को हाल ही में नेकपेयर टीम द्वारा सात क्राइटेरिया के अंतर्गत किए गए मूल्यांकन में बी डबल प्लस की रैंक मिली है। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, भ्रष्टाचार कतई बर्दाश्त न करने की नीति को लोकसभा चुनावों में मिला लोगों का समर्थन। आर्थिक सर्वेक्षण के मुताबिक प्रदेश का सकल घरेलू उत्पाद नौ प्रतिशत से ज्यादा बढ़ा, प्रति व्यक्ति आय भी चार गुना बढ़ी। शहडोल जिले की गुल्लक बना रहे हैं घरेलू महिलाओं को आत्मनिर्भर। और दक्षिण पश्चिम मानसून देश के सभी हिस्सों में पहुंचा, प्रदेश में कल से होगी भरपूर बारिश। प्रादेशिक समाचारों के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।